तो हम बात कर रहे थे हैं राहुल की, एक middle class family का लड़का जो कि सिर्फ 18 साल का है, पर वो अब life में आगे बढ़ना चाता है, अब राहुल को एक level उपर बढ़ना पड़ेगा, और उसे सीखना पड़ेगा कि वो अपना attraction कैसे बिल्ड करें, attraction बिल्ड करना, हम सीख रहे हैं सर financial transformation, और आप बात कर रहे हैं, attraction बिल्ड करने की, सीख जादा तर लोग जब हम attraction की बात करते हैं, smart दिखने की बात करते हैं, तो लोगों को लगता है हम सिफ opposite six के लिए बात कर रहे हैं, बहुत बढ़ना बिल्ड करना है, सिफ उपर बात करना है, बात सिफ इतनी से नहीं है, सी अगर आप अच्छी दिखते हो, आप लोगों को अगडशित करते हो, माल लेते हैं, एक business conference के अंदर एक बहुत बड़ा businessman है, वहाँ पे सो लोग आयो है, पर attraction क्यों हो शाहिए, क्योंकि उन सो लोग में आप अलग दिखो, आप अलग दिखोगे, आप अच्छे दिखोगे दिखो, dressing sense की उपर भी हम बात करने वाले हैं, आपकी dressing sense अच्छी होगी, तो आप सो लोगों में से अलग दिख रहे हो, तो आपकी बात को सुना जाएगा, तो हम चाते हैं, कि राहूल कल को किसी को कोई business switch करे, कोई उसके पास idea है, या फिर वो कुछ sell कर रहा हो, चाई insurance sell कर नारो लाखों लोग हमारे साथ है, तो राहूल और राधिका कोई भी हो, यह सब के लिए valid है, पर राहूल का attraction जब build होना शुरू होगा, तो लोग उसकी बात को serious लेंगे, यह हमारा main concern है, कि लोग राहूल की बात को serious लेंगे, क्योंकि राहूल महज सिर्फ अभी 18 साल का है तो 18 साल बहुत ज़ादा age भी नहीं होती, बहुत ज़ादा experience नहीं है, तो ऐसा क्या है कि राहूल एक attraction बिल्ड कर पाएगा, अब यहां से सवाल आता है कि राहूल को क्या-क्या अपने अंदर changes लेकर आने हैं, और राहूल को एक चीज सीखनी है, जिसकी उपर आज हम detail में बात करने वाले हैं, and that is dressing sense, अब यह dressing sense की उपर जो मैं बात करने वाला हूँ, यह क्यों ज़रूरी है, इसके उपर तो भी मैंने थोड़ा साब को पताया, पर dressing sense की उपर ना again school और college में बात नहीं होती, जादतर middle class families में भी बात नहीं होती, लोग ना actual में dressing sense को समझते ही नह यह statement नहीं कि आप fashionable हो, यह statement है कि आपके पास अच्छे manners हैं, तो अच्छा dressing sense एक good manners की निशानी है, कहते हैं कपड़े पहनने की तमीज होनी चाहिए, तो एक तमीज है, और जिसे कपड़े पहनने नहीं आते हैं, तो आप कह सकते हैं बात तमीज ही है, क्योंकि लोग business conference में चले जाते हैं, बड़े-बड़े events में चले जाते हैं, शादियों में चले जाते हैं, और वही, sorry for my words, पर लोगों कपड़े पहनने की तमीज नहीं होती है, कपड़े पहनने की तमीज, कहां पर क्या पहनना है, कहां पर क्या पहनने से हम अच्छे लगेंगे, यह जाना जरूरी है जरूरी हर बार आप सूट और ब्लेजर पहनों आप जीन्स और टीशिट में भी अच्छे लग सकते हो पर कहा पर क्या पहनना है यह इंपॉर्टेंट है समझता तो अगर रहुल कल को किसी बड़े आदमी से मिलने जाएगा तो उसे क्या पहनना है क्या क्या चीजें उसका अट्राक्शन बिल्ड करने में हेल्प करेंगी इन्फाक्ट अगर रहुल को डेट पर भी जाना तो उसके उपर भी हम बात कर लेंगे कि करेंगे उसके अब कपडे पहनते हैं ऑपना बॉड़ेट समझना पड़ेगा गृणद्विद ज़िए इसका अ मतलब एक तो height, जो height है हमारी, ये हमारे jeans के हिसाब से, हमारे माबाप के हिसाब से, उपर वाले के हिसाब से, ठीक है इसमें आप जादा कुछ नहीं कर सकते हैं बट आप कर सकते हो तो इसे ही आपको समझना है आपको अपनी body को समझना है ये body जो fit लिख दिया, इसे आपको समझना पड़ेगा, तो सबसे पहले आती है आपकी height, अगर आज राहूल की height कम है, तो राहूल को क्या करना है, point number one कोई बात नहीं करेगा, मेरी खुद की height शेफ उड़ता है नहीं, तो मुझे ये जो चीज़े में आपको बता रहा हूँ, ये आपको इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि एक एक चीज़ से फरक पड़ता है, अगर आप किसी लड़की से मिलने गए हो, और लड़की की height आप से ज़ादा है, ठीक है, तो ये एक बड़ा ना natural instinct है कि लड़कों को लंबा होना ज़रूरी होता है, ठीक है, जब शादी होती है, तो ये बोला जाता है कि लड़की की height लड़की से ज़ादा होनी चाहिए, है ना बोला जाता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ऐसा नहीं कि ऐसी हो इसकाुली की तो अगर आज़ अच अब क्या करना है पॉइंट नम्बर वन या आप fit होगे या फिर आप underweight होगे तो ये तीन चीज़ दो सकती है अच्छा इस पर आपका काफी हद तक control है अगर आपको कोई बहुत बुरी बिमारी नहीं है तो 90% आप इसके उपर control लेकर आ सकते हो और ये बहुत ज़रा ज़रूरी है ठीक है तो अभी हम सबसे पहले height से शुरू कर रहे हैं देखो हम आज dressing sense की बात करें जब हम dressing की बात करते हैं तो ऐसी क्या चीज़ है जो हमारी height बढ़ा सकती है आपने बिल्कु सभी guess कि शूज अब कई सरे ऐसे लोग होते हैं जिने हील पहनना पसंद नहीं है अगर शू में हील होती है तो उन लगता है कि यह हील होगी तो शायद का चलने मोटना comfortable ना हो मैं खुद college time तक बिल्कु फ्लाट पहनता था शूज पर यह मैंने observe कि अगर आप एक अच्छे formal shoes यह in fact casual भी लेते हो and it adds like one inch आपकी height में add हो गया या 1.5 inch आपकी height में add हो गया so यह एक drastic difference देता है आपके looks को अभी तो आप camera में देख रहे हो तो आप मुझे पूरा नहीं देख सकते हैं but अगर मैं आपके सामने खड़ा हूँ अगर एक डिड़ इंच का जो फरक है न वो इतना पता लगता है यह हो गया 1.5 inch बस जसमे थोड़ा सा उपर किया है और यह जो फरक है यह काफी फरक होता है यह height के उपर आपको थोड़ा सा धहन देना रौन को देहां देना है, तो इंडिया के न सब की height जदा नहीं होती, तो जो average height होती है वो 5-4-5-5 होती है, सब की 5-6-57-58-59 मुझे पता है, क्योंकि सब की height जदा नहीं होती है, आप जब shoe selection करोगे तो selection के ओपर देहां दो, मैं महिंगे हाइट कम है तो आप और क्या कर सकते हो अगर राहूल जिम जाता है तो वो क्या कर सकता है वो टी-शिर्ट के साथ लोवर पहनने की जगा वो शॉट्स पहन सकता है हाँ पैरों के जो बाल है उन्हें ट्रिम कर ले ना उसमें कोई दिक्कत नहीं होती वो जरूरी है क्योंकि के साथ शॉट्स पहन होगे तो हाइट थोड़ी सी जादा लगेगी अगर आपकी हाइट कम है और आप क्या कर सकते हो मैं डिटेल में बात कर रहा हूं मुझे कोई फरग नहीं पढ़ता क्योंकि इस चीज से फरग नहीं बढ़ता है इस वीडियो पर व्यूस कितने आ रहे ह मुझे इस चीज से फरग पड़ते हैं कोई इंसन नहीं बढ़ता सीरेसली मुझे सुन रहा है and over the years उसके लिए चीजे काम होनी चाहिए मैं कुछ भी आज बता रहा हूं एक बार में कुछ नहीं होगा पर आपको मेरी कोई ना कोई बात ध्यान रहेगी हो सकता आपको अच् सुन रहा हो यार वो कह यार यह वाला भी पॉट्ट मेरे लिए सेंसलेस है आगे बात करते तो आप सुन लो वास ठीक है सबके लिए इंपॉर्टेंट है जब आप शर्ट पहनते हो और आपकी हाइट ऑल्रेडी कम है तो आप जितनी जादा लूस शर्ट पहन होगे उतना ज की होती है एक ऐसी स्ट्राइब सोती है शर्ट में जिसे मोलते होरिजॉंटल स्ट्राइब और एक होती है वर्टिकल स्ट्राइब अपना सोने पर सवागा क्या हो सकता आपकी हाइट कम है और आप मूटे भी है अगर आपकी हाइट कम है और आप और आप होरिजॉंटल स्ट तो यह हाइट वाले कुछ important factors है इसकी उपर देहन देना Amazon पर flip card पर online आप जाओगे तो आपको क्या मिल जाएगा जैसे आप shoes के अंदर हाइट enhancing souls मिल जाएगे तो soul होते हैं शू के अंदर लग जाते हैं तो उसमें क्या है आप चूज कर सकते हो कि आपको एक इंच ही है और हो सकते हैं इतना comfortable ना हो या half inch लेलो या 0.75 inches ले लीजे तो उससे क्या होगा आपकी height थोड़ी सी जादे दिखेगी आपको अपने आपकी confidence आट्राक्शन बिल्ड करने की बात कर रहे हैं तो बात बहुत छोटी-छोटी चीज़ों से होगी बट होगी तो पूरी होगी ठीक है तो shoes की बात करी हमने shirt की बात करी या पर मैंने T-shirt और shorts की बात करी लोग shorts नहीं पहनते जतने जादा लंबे shorts पहन होगे उतनी आपकी कम height देखेगी, shorts की height भी आपकी optimum होनी चाहिए, basically क्या है कि जब हम घुटने की बात करते हैं, नी की बात करते हैं, तो नी से उपर होना चाहिए आपका short तब ही आपकी height जादा देखेगी, otherwise नहीं देखेगी, बढ़ हो सकता है, कुछ लोग comfortable नहीं और shorts पहनने में तो वो आपक routine के उपर, आप क्या खा रहे हो, और कितना workout कर रहे हो, दोई चीज़े हैं, हमारे जो इनरजी हैं, calories के अंदर, आपको पता है, हम जो खाना खाते हैं, हम calories ले रहे हैं, ठीक है, हमारी body, अभी मैं ख़ड़ा हूँ, बात भी कर रहा हूँ, calorie burn हो रही है, so calorie का inflow है, और calorie का outflow है, अगर मेरा inflow जादा होगा, मैं जादा calorie का हूँगा, और burn कम करूँगा, किसी भी तरीके से, तो एक हिटी होगी, और एक हिटी होने की सबसे बढ़िया जगा होती है, पेट, पेट पे सबसे जादा आपका fat चड़ते हैं, चर्भी चड़ रही है, वो चर्भी से fat से नह बहुत ज़रूरी है, to build attraction, क्योंकि ये बिल्कुल अच्छा है न लगता, अगर किसी का पेट बिल्कुल ये बाहर होता है, आपका बेल्ट से बाहर नहीं जाना चाहिए, पेट, और लोगों का क्या होता है, बेल्ट होती हैं यहाँ पर, पेट अले टकर होता हैं यहाँ पर, और वो totally आपके उपर है, और वो अच्छा नहीं लगता, वो अच्छा नहीं लगता, एक जो fit आदमी होता है न, fit मेरे हिसाब से, वो synonymous है discipline का, एक discipline आदमी fit होता है, क्योंकि अगर आपने discipline छोड़ा, आपने ज़्यादा calories consume करना शुरू किया, आपने ऐसी चीज़े consume करना मीठा रादा खाना शुरू किया, तो आप इस category से निकल जाओगे, fit वाली category से अपने आप निकल जाओगे, fit आदमी होगा जो discipline होगा, तो आप चाहिए योगा कीजिए, चाहिए आप सुबह सुबह आपको जो पसंद है exercise आप वो कीजिए, आप जिम जाहिए, बट अपना goal बनाईए कि मुझे fit होना है, क्योंकि fit होते ही आप अपना attraction build करते हो, overweight होना बिल्कुर अच्छा नहीं है, अच्छा, underweight होना, उतना age वाली बाद होती है, होता है, अगे, जब ऐसे कई सारा लोग होते है, वो बोलते हैं, हम बहुत कुछ खाते हैं, पर हमारे शरी भी लगत होते हैं, पर उसके बाद ना, वो discipline छोड़ देते हैं, कुछ भी खाने लग जाते हैं, और उसके बाद ना, वो अंदर ही अंदर बीमार पढ़ने शुरू होते हैं, वो दिखेगा नहीं, तो मैं nutrition के उपर, fitness के उपर आज class नहीं देने वाला, but it is highly important, कि even if you are underweight, आप nutrition को और fitness को ignore ना कीजे, तो बस important है, और इसके उपर आप थोड़ा सा study कीजे, so that आप इस category से भी निकले, क्योंकि fit होना ज़रूरी है, तो बिल्ट सम muscles, so जादा तर जो underweight लोग होते हैं, उनके muscles बहुत immature होते हैं, try करो थोड़े से muscles body में बन जा है, क्योंकि अगर आप पहले सी पतल हो, तो पतला और कमजोर होना, दोनों लग लग चीजे, पतला होना एक अच्छी बात है, बट कमजोर होना अच्छी बात निया, कमजोर मतला कि you look weak, weak नहीं लगना, पतला होना अच्छी बात है, बट weak नहीं लगना, so when you will build some muscles, so body में हर जगाँ पे थोड़े-थोड़े muscles आ आपकी body shape में लगेगी, you look very good, so ये एक important aspect था, अब हम आ जाते हैं थोड़ा सा, क्योंकि हमने dressing sense के उबर बात करी, हमने shoe की बात करी थी, जब हम जूते की बात करते हैं, ये बहुत important होता है, क्योंकि अगर हम opposite gender की बात करे हैं, मैं रहूल को बता रहा हूँ, तो रहूल को मै ये बताना चाहता हूँ, कि भी, आपने कभी ध्यान दिया कि लड़कियों के पास कितने जोड़ी footwear होते हैं, वो जो पहनती हैं, sandals, heels, पहनती हैं, कितने सारे होते हैं, लड़कों के पास generally आपको middle glass families में देखेंगे, दो जोड़ी, तीन जोड़ी, जादा नहीं होते हैं, पर लड़कियों के पास बहुत सारे होते हैं, हैसा नहीं उनके footwear सस्ते आते हैं, बात ए है, क्योंकि वो footwear पे ध्यान बहुत देती है, और वो opposite sex के भी footwear पे ध्यान देती है, कि अगर एक लड़का है, तो जोटों पर नजर जरूर जाती है, अब ऐसी पूरानी कहावत थी कि इनसान की ओकात पता लगजाती उसके जूते से, ऐसे कई कहावते होते हैं, पर definitely लोग जूतों पर ध्यान देते हैं, तो जूतों पर आपको क्या ध्यान दे रहा है, इससे समझना है, तो basically आपके पास चार्ड जोड़ी जूते होने चाहिए, four pair of shoes आपके पास होने चाहि तो दो तरीकी की dressing होती है, एक होती है formal dressing, और एक होती है informal dressing, ठीक है, तो informal dressing और formal dressing की ओपर हम बात कर रहे हैं, जब हम formal dressing की बात करते हैं, जब आप pant shirt पहनते हो, suit पहनते हो, यह हो जाती है, formal dressing, जब हम formal dressing रखते हो, तो आपके shoe भी formal होने चाहिए, अब formal shoe में basically हम पहले बात क कि या फिर टैन या ब्राउन कलर का आपके पाट सूर्प होना चाहिए इसका रीजन के है क्योंकि यह 99 परसेंट ऑउट फिट्स के साथ चला जाएगा आपको और कुछ नहीं खरीदना पड़ेगा तो black और जो brown color है tan color है यह आपकी 99% outfits के साथ जाता है ठीक है अभी मैंने blue color का suit पहन रखे तो black भी जाएगा और brown भी जाएगा पर अभी जो suit पहना हुआ है इसमें कोई ऐसी चीज़ है एक ऐसा element है जिसकी वाइसे सिर्फ मैं black color का इशो पहन सकता हूँ brown नहीं बन सकता आप बते ही वो क्या element है मैं आपको 3 second देख लिया होगा आपने मुझे अच्छे से मैं आपको बताता हूँ वो element है belt क्योंकि मेरी belt जो है वो black color की है इसलिए black color का ही शो पहनना मड़ेगा belt और sugar color starting में जब तक आपका extreme level पर fashion sense डेवलप नहीं होता तब तक एक ही होना चाहिए ये लोग ध्यार नहीं देते अगर मैंने black color की belt के साथ brown डूल के shoe पहने बिल्कुल और लगेगा बिल्कुल और लगेगा ये color जो होने चाहिए similar होने चाहिए color similar मैं same नहीं कहता क्योंकि हमेशा same होसकता है घराई की बात कर रहा हूँ पर ज़रूरी है अभी हम belt के उबर बात करने वाले हैं पर हम पहले shoe को खतम करते हैं तो आपके formal में black और brown होने चाहिए और ये तो आपको समझाई किया होगा कि अगर आपके black और brown करके shoe आ रहे हैं तो आपके बेल्ट भी black और brown होने चाहिए आज कर reversible belts भी आती है तो आप reversible belt भी ले सकते हैं अब हम informal की बात करते हैं यहां पर तो आपको समझा रहे हैं जब फॉर्मल खरीद होगे अगर आपकी height का मैं मैंने पताता है heel वाले ले सकते हो ठीक है अब आप loafers भी ले सकते हो कई बार ऐसा होता है कि आप formal dressing के साथ भी लोग loafers करी करते हैं बड़ loafers में जनरली heel नहीं मिलेगी और अगर heel मिलती है और वो अच्छे लगते हैं तो you can definitely have not a problem informal dressing के अंदर loafers तो informal में ही आते हैं तो formals में नहीं आते हैं बड़ formals के साथ चले जाते हैं ठीक है informal dressing के अंदर आप loafers ले सकते हो and definitely आपके पास एक अच्छे sport shoes हो सकते हैं अब आपके पास एक सवाल आएगा सरी यहां पर आपने color बता थी आपने color नहीं बताया तो मैं आपको बताता हूँ आपके पास white color के अगर आपके पास shoes है informal dressing के साथ तो वो आपके again maximum outfits के साथ चले जाते हैं 80% outfits के साथ white color के shoes चले जाते हैं अगर आप simply एक आप imagine करो आप black color के टी-shirt पहन रहो आपने jeans पहने यह blue color की तो white color के shoes रहेंगे अब आप कोई भी combination लेओ white color के shoes 80% combinations के साथ चले जाते हैं तो आप खरीच सकते हो और भी colors बढ़ आप white खरीच सकते हो क्योंकि white अगे attractive लगता है बड़ उसको थोड़ा से maintain करना की जुरू होता है अब हम belt की बात कर रहे हैं belt के उपर हम क्यों बात करे हैं यह belt आजाता है accessory में अगर अभी मैंने जो belt पहनी हुई है आप होज़कते इसकी तरफ ध्यान दे रहे हो because इसका buckle थोड़ा bold है मैंने इसलिए खरीदी अब मैं इस belt को उतार देता हूँ ठीक है मैंने belt को remove कर दिया अब यह belt को remove करके मैं यह फरक देता हूँ क्या फरक पड़ता है कुछ तो फरक पड़ता है कुछ तो फरक पड़ता है यह जो एक एक दो दो पाच पच परसेंट का difference है ना हर चीज से फरक पड़ता है अब मैं एक एक करके चीज़े दिखाऊँ आपको और फिर मैं आपको पताऊँगा इसके बाद आपको dressing sense पे किन किन चीज़ों की तर ध्यान देना पड़ता है तो अभी मैंने एक simply से simply अपनी एक ring हटा दी है ऐसे ring हटा दी फिर मैंने अपना ये bracelet भी हटा दिया ठीक है ये हटा दिया अच्छा जरूरी नहीं है गोल्ड का पहनना है मैं आपको बताऊंगा इसके ओपर ठीक है तो ये धीरे धीरे करके आपको build करना पड़ेगा और जूरूरी ये ही पहनना है आप बहुत सारे लोग देखोगे अभी हो सकता कई सारे लोग ना मेरी बातों से agree ना करे है उन लगे यार क्या बता रहा है पुछकर हम कई सारे लोगों को देखते हैं बिल्कुल सिंबल रहते हैं बहुत अमीर है यार अट्राक्शन बिल्ड करने की बात कर रहे हैं ठीक है गाड़ी तो Honda City बेच्छी है बड़ आपको BMW और Mercedes क्यों चाहिए क्यों चाहिए उस्यादा अट्राक्टिव लगती है और उससे भी अच्छी है अगर आप एक युनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं और वहाँ पे सो खुबसूरत लड़किया हैं तो उन सो खुबसूरत लड़कियों कोई क्यों आप देख रहे हैं बाकी भी तो लड़किया कोई जुरूरत नहीं सिर्फ कंसिप्ट समझने की जुरूत है तो अभी मैं वाच हटा रहा हूं और वाच की ऊपर हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टन है इंपॉर्टन है अब एक और चीज में हटा रहा हूं और इस ची अब मैं टाइब भी पहन सकता था क्योंकि मैंने तो मैंने चेन पहनी जिस निम्हें प्राइब पहनता हूं तो जिन चेन पहनने की कोई जरूत नहीं होती है अभी मैंने चेन भी हटा दिए अब मैं एक और इंपरणट चीज उटा रहा हूं, वहीं प्लू-लाइट मैं इक है अब तो फिल्टर की तरह काम करता है था अब अ अब हो सकता है यह ब्लेजर को मैं हटा देता हूं यह सो ब्लेजर अधिया और मेरा माइक भी जाएगा या माइक लगाना पड़ेगा हो सकते होड़ा से डिस्ट्रूबंस आयो नौइस का अब इस वीडियो को आप रिवाइंड कर लो थोड़ा सा और जितना टाइम मुझे लगा हो सकते हो एक मिनट लगया हो एक डिट मिनट पहले चाहिए वह एक स्क्रीन शॉट लीजे और इस स्क्रीन शॉट को लीजे मैं सेम पुष करूं I'm the same person ना मेरा body language और confidence से वह नहीं जा सकता ठीक है वह तो same ही रहेगा पर कुछ फरक दिखरा आपको अब यहां से imagine करो इस तरफ से इसी dressing sense में एक लड़का आता है इंटर करता है और एक बहुत अच्छा business में ने सामने और यहां से जैसा मैं पहले किसकी तरफ ध्यान जाएगा important है attention लेना यर मैं एक बाद बोलता हूं आपको समझ आए तो बहुत बढ़िया है और business world में सबसे important है attention is money attention is money आज नहीं समझाएगा कोई बात नहीं क्योंकि यह वीडियो आपके लिए आज के लिए नहीं बन रही है यह वीडियो आपके लिए बन रही है सालों के लिए तुम आपने सालों का तरज़र्वा आपको दे रहा हूं अटेशन नहीं है नरकिया क्यों जोल्री ख कोई वरसाची नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ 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 चूटी चूटी चीज़े अट्राक्शन बिल्ड कर दिया अब हम दुबारा से आगे बढ़ते हैं मैंने आपके सामने एक स्पेक्टिकल लगाय हुए थे अभी मैं कोई ब्राइंड की बात नहीं कर रहा है ब पटे जाल से समझना इस फ्रेम पर मुझे देख रहे हो इस फ्रेम पर किसी को भी देखोगे तो सबसे पहले उसके चेहरे की तरफ देखोगे जैसे ही昨thisode वह ने शएब कर वाया ऊवे सबसे पहले क्या यह फर्द दे उन से आपको सबसे क्या பेर दे चाल लिए को यहां औ और इस frame को आपको beautiful बनाना है इस frame को थोड़ा सो और attractive बनाना है so अगर आप एक अच्छा eyewear पहनते हो eyewear अलग अलग तरीके के हो सकते है आप bold पहन सकते हो बड़ आपके face के according अच्छा लगना चाहिए बड़ लोग तो देखेंगे जैसे ही आपके पास एक अच्छा eyewear है यह लोग attractive आपके looks बढ़ेंगे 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 दूसरी चीज़ होती है क्योंकि यह frame है यहां तक लोग देखते हैं ठीक है तो necklace जो होते हैं सारे necklace यहां तक होते हैं so अभी chain बोलो necklace बोलो so I have this necklace मैं बिल्कुल बोल रहा हूँ कोई फरक ने पढ़ता gold का पहनो और नहीं पहनो but necklace तो पहनना है अगर आपका गला खाली है ठीक है कई लोगों के लिए अच्छी बात है कई लोगों को लग रहा होगा but सिर्फ खाली गला अच्छा है लगता ऐसा मेरा मानना है और मैं ये बिल्कुल ली कह रहा है कि जो मेरा मानना हो आपका मानना हो पर जैसी मैंने ये chain पहनी थोड़ा सा ध्यान जाता है थोड़ा सा ध्यान जाता है क्योंकि अगर इसका बटन खुला हुआ है कि if you are wearing a chain, ठीक है, that's it. Then, let's talk about watch because ये सारी accessories की उबर हम बात कर रहे हैं and people do not talk about accessories, बात ही नहीं करते हैं. मैं थोड़ा सा watches को शौकीन हूँ और ये बहुत महँगी घड़ी नहीं है मेरे हाथ में इस वक्त, it doesn't matter पैसो की बात ही नहीं है, ठीक है, so I have a good collection of watches जो मैंने सालों में बिल्ड करी है बढ़ आज राहूल को क्या जरूरत है देखो या राहूल अगर तुआ भही मैं राहूल से बात करता हूँ सीता, तो राहूल अगर आप भही अपनी पहली watch खरीद रहे हो, तो आपका सवाल हैगा, सर्कौन सी watch, important है, आपके पास जिस color के shoes है न, उस color से मिलती हूँ, watch लो के बहुत अच्छा रहेगा और पहली watch ले रहे हो तो आप strap watch लो, strap watch लो, आप chain watch मतलो पहली घड़ी ले रहे हो, ठीक है important है, आप पहली पर घड़ी के लिए invest कर रहे हो, go for a strap watch, उसका reason बता देता हूँ, होता कि है, जब आप strap watch लेते हो, देखो, मैं leather के, तो support में नहीं हो, बिल्कुल भी but, leather हो, रेक्सीन हो, तो थोड़ा सा muscular लगता है, it looks a little muscular बहुत छोटी चीज़े हैं, but important है, so अगर आप brown color के shoes हैं आपके पास, तो brown color के strap आपके साथ, एक अच्छी watch ले सकते हैं decent watch, पैसो की बात नहीं है आप अपने according देखो, but watch पहनने से फाइदा और मुकसान, देखो किसी जीसका नहीं है, सारी चीज़ें सिर्फ आपके attractiveness को बढ़ाती है, क्योंकि लोग ध्यान देते हैं इन चीज़ों के ऊपर आपकी watch के ऊपर लोग ध्यान देते हैं मैं लोगों की watch की दर ध्यान देता हूँ अभी हुआ गया एक seminar में मैं इसे एक लिलका मिलने आया और उसने बोला, सर मैं trade करता हूँ मैं invest करता हूँ और उसने simple कपड़े पहने हुए थे एक simple t-shirt, एक simple jeans पहने हुए थी पर उसने 60 lakh रुपे की घड़ी पहन रही थी अच्छा मुझे घड़ियों का शौक है तो मैं ऐसे पचान सकता हूँ कि घड़ी कितने की है 60 lakh रुपीस की watch थी उसकी सो मुझे पता है कि मैं किसी से बात जिससे कर रहा हूँ वो आदमी कोई आम आदमी नहीं है यह चीज मैंने over the years देखी है लोग आप एरपोर्ट पर जाओगे कई सारे लोग आपको देखेंगे बड़े simple से देखेंगे पड़ उनकी watch उनकी आउकात बगा देती है यह तो हुआ watch महंगी थी बट सिब महंगे से फरक नहीं पड़ता है लोगों का ध्यान जाता है हाँ पर तो चाहे watch 5000 की हो चाहे 5000 की हो watch ना होने से अच्छा है कि watch हो ठीक है rings and bracelets this is 100% यह बिल्कुल भी जरूरी नहीं है यह तो मेरा shock है so मैं बहनता हूँ क्योंकि लोग देखते हैं और मुझे भी अच्छा लगता है so मुझे अच्छा लगता है तो यह तो 100% investment है ठीक है डबल होगे rate जब से लिए बट है कि चीज कि यह accessory है 100% accessory है यह बात किया है कि 500 की हो यह 500 लग की हो it doesn't matter but यह accessories है और लोग इसकी तरफ देखते है ओमर नहीं हो रहा है यह बपी लएडी बनने की जुरूरत नहीं है but आपको गया this is too much gold that if people can say that but definitely your choice है और आप कोन से setup में जा रहा है यह आप ज़्यादा जोल्री पहन के रोड पे नहीं चल सकते है आप समझे नहीं हो that is what you cannot do आप नहीं कर सकते है पर आपको समझना पड़ेगा कब जादा हो रहा है कब कम हो रहा है तो अभी के लिए मैं अपने glasses change कर रहा हूँ ठीक है and blazer पहल लेता हूँ किसी भी ब्रैंड से जाके blazer खरीद होगे उसमें क्या फरक है यह सस्ता है उससे आप जो भी ब्रैंड से खरीद के ला रहे हो तो पैसो की तो बात ही नहीं है बात क्या होती है कि people just do not know कि जब आप कोई कपड़ा सिलवा रहे हो तो फरक होता है यह गलफी में फरक होता है यह जो कॉलर है इसमें फरक होता है यहाँ पर मैंने एक ब्रोश लगा रहा है यह छोटा सा ब्रोश यह क्या क्या डिफरेंस क्रिएट कर रहा है यह डिफरेंस क्रिएट करता है हर चीज़ डिफरेंस क्रिएट करती है यह सारी accessories को आज हम समझ रहें और मैंने काफी time लिए accessories समझाने में accessories पर invest करो चाहिए 100 रुपे का pocket square हो जब आपका pocket square pocket में होता है it looks good आपका चाहिए brush कितने का भी हो but it looks good and definitely आपको थोड़ा सा color combinations के बारे में पता होना जरूरी है मैं belt पहने लेता हूँ यार क्योंकि मुझे all लग रहा है so all it continue करता है so शायद मैं पुराने जैसे एटार में था वैसी आगे हूँ but जैसे मैं आपको पता है हर छोटी छोटी चीज़ से फरक पड़ता है आप वही shirt बनवाने जाओगे आपका टेलर आलमस्ट उतनी पैसे लेगा होगता थोड़े से जादा ले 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 अगर आप उसे बोलोगे यार मेरे बटन हाइड करते है जो बटन से दिखने नहीं चाहिए बेसिकली जब फिट हो जाओगे ना आपकी चस थोड़ी सी बाहर आईगी यह जो बटन उपर वाला खुले लग जाएगा अब देखो क्या होता है जब भी बटन्स होते ना यह ऐसे बटन्स अच्छे ही लगता है अगर आपके बटन्स दिख रहे हैं टेलर को आप बोलो के तभी वो करेगा वरना वह एक्स्ट्रा पेन नहीं लेते आप उन्हें बोलो के गलफी लगानी है बटन्स बढ़ाने हो तभी बढ़ाएगा वरना नहीं बढ़ाएगा आप उसे बोलो के इस तरीके के जैसे पता नहीं से क्या बोलते हैं ड्रागन कॉ बनवाता हूँ, तो हमेशा कफलिंग पहनता हूँ, यह सब चीज़ें न मैंने बहुत पहले सीखी थी, और यह छोटी-छोटी चीज़ें हैं, बट लोग इनकी तरफ ध्यान देते हैं, अब मेरे पास ऐसी बहुत सरी एंडले स्टूरीज है, मैं किसी घर पे गया, तो महाँ पर एक बच्चा था, उसने बोला कि, पाप इन्होंने तो बहुत महेंगी शर्ट पेन रखी है, अचा मैंने महेंगी शर्ट नहीं पेनी हुई थी, मुझे पता है, पर पॉइंट किया कि शर्ट महेंगी लगती है, अगर आपने उसमें कफलिंग अड़ कर दिया, बहुत च छोटी-छोटी चीज़े, अट्राक्शन बिल्ड करेंगी, ड्रेसिंग सेंस के उपर हम बात कर रहे थे, अब राहुल को, ड्रेसिंग सेंस को, इमिडेटली इंप्रूव करने की जुरू होता है, पहली बात तो, आपका बॉड़ी फिट समझो, हाइट को समझो, अगर आज सब ओवर वेट हो, तो फिट उजो, फिट हो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, उसके बाद, आप सबसे ज़्यादा अट्राक्टिव कम लह गहे है, आप सबसे ज़्यादा अट्राक्टिव सिफ डेसिंग से नहीं लहों गहे है, आपको ओवर ओर चीजों की तरफ रहे हैंजेいく करता हूं और आपके नेल्स की तरफ कैसा लगेगा बहुत दूरा लगेगा अचा यह लगेगा आप अर्ड इमैजन करो आप किसी लड़की से मिलते हो किसी पाटी में मिलते हो वो लड़की आपके पास आती है वह डांस कर रHealthy और आपके पास आके बात करना शुरू करती है और आपको ना उसके बालों से स्वेटिंग की स्मेल आ रही है ऐसा लग रहा है कि उसने हेर वाश नहीं किया हुगा काफी टाइम से आपको कैसा लगेगा आप जिम में जाते हो बहुत खूपसर लड़की है आपके वरकाउट कर रही है आप उसके पास जाते हो और एकदम से वो आपकी तरफ देखती है और स्माइल करती है और स्माइल करती है आप देखते हो उसके दाज जो है न वो थोड़े से लाल-लाल हो रहे है जुमा केसरी हो रहा है आपको कैसा लगेगा किया बाते कर रहे हुं भैलगु अच्छे ही लगेगा चो यह पर्सनल हाईजीन है यार पर्सनल हाईजीन है यह मेरे फादर ने मुझे बच्छम शरु हो बच्छम से सिखाया सुबह उठके किनी जल्दी कहीं पर भी जाना हो हमेशन अब बाल बना कर जाओ दो मिनिट लगते हैं बट बना कर जाओ ऐसा लगना नहीं चाहिए तुम सुबह उठके बैट छोड़के एक दम से भी गए हो तुम ऐसा लगना नहीं चाहिए कि सोके उठके आ रहे हो बट लोग ध्यान नहीं देते कभी ध्यान नहीं देते बट ये छूटी-छोटी चीजें आपको अलग बनाती है तो मैं राहूल को ये बता रहो भई कितनी जल्दी में हो दो मिनट लग अबाल बना कर जाओ आज आपको अच्छा दिखना है अट्राक्टिव दिखना है, स्मार्ट दिखना है अब किसी अच्छे सलोन पर जाएए महेंगे सस्ते की बात नहीं है पर अपने फेस कटके हिसाब से उन्हें बोलिए एक अच्छे हेस्टाइल मुझे दे दीजए अगर आप बेड रखते हो तो मेंटेंड रखे अगर कोई भी लड़की है वो डांस कर रही है, उसने हेर वाश क्योंकि लड़कें डेली हेर वाश नहीं करती है तो वेर अगुड फ्रेक्नेंस अल ला टाइम ये तो गोस विदाउट सेंग है न अगर आप किसी के सामने से निकल रहा है तो उसे भाई, खुश्बो आनी चाहिए है ये तो सब सिखाते है कौन सिखाते है, नहीं सिखाते है ये सीखना ज़रूरी है ये परसनल हाइजीन का पार्ट है आप किसी जॉब इंटर्व्यू के लिए जा रहे है ठीक है आप वहाँ पर बहुत अच्छे से निटन के लिए ड्रेस अप होके जाते है पर कोई इंसान आता है वो बोलता है, मेरी बस छूट गई, फिर मैं इस से आया फिर मैं ट्रेन से आया और अभी है आपको वो दिख रहा है यार उसकी जो शर्ट है वाइट गलर की शर्ट पहनी हुई है, पूरी स्वेटिंग हो रही है और वो कह रहा है, पसीने आ रहे है मैं लेट हो गया हो, मुझे अंदर जाना है आप साथ में बैठे हो आपका नेक्स नमबर है, उसका आपके बाद है आपको पहले पता है, इसका सेलेक्शन नहीं होने वाला क्योंकि जो आपको स्वेटिंग में देख रहा है इस वक्त वो आपको अच्छा ही लग रहा है, बड़ उसकी जेनरून प्रॉब्लम थी प्रॉब्लम जेनरून थी, बड़ अगर उसे इंटर्वियो में जाना चाहिए, आपको खुद लगना ना ऐसा बड़ लोगों को समझ नहीं आती है चीज़े लोगों को कोई बताने वाला नहीं होता है So finally, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको क्या बताने की कोशिश करी है, देखो मैंने आपको बताया कि अगर आपको अट्राक्टिव दिखना है, तो थोड़ा सा अड्रेसिंग सेंस पर काम करना पड़ेगा थोड़ी थोड़ी छोड़ी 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 चीज़े हैं असे सिरीज की बात करी, आपको बताने की कोशिश करी, अच्छा कई सरे लोग हो सकता हूं, उन्हें मेरे फैशन से बिल्ग अच्छा नहीं लगता हूं, तो इट इस 100% होके हैं, देखो, मैं ऐसा नहीं बोलता कि, मुझे सब कुछ आता है, जो मैं बता रहा हूं, वो ही 100% करेक्ट है, अगर आपको लगता है कि जो मैंने बताया, भही इसमें से कुछ चीज़े मेरे काम की हैं, कुछ चीज़े मैं अपनी तरफ से आड़ करूँगा, 100% होके, बर जितनी मेरी समझ है, मैं कोशिश करता हूं, कम से उतनी तो बता दो, उसके बाद, टूटली योड चोईस है, आपकी लाइफ है, आपको ग्लास, गुड मैनर्स के ऊपर, हमने हाईजीन के ऊपर बात करी, और हमने डेफिनिटली बात करी, कि ऐसी कौन सी चीज़े है, जो आपके अट्राक्शन को बढ़ा सकती है, एक और चीज़े होती है, तय पहननी चाहिए, नहीं पहननी चाहिए, आपको टाय डेफिनिटली पहननी चाहिए अगर आप कोई business setup के अंदर जा रहे हो reason क्या होता है so एक बहुत पुराना इसकी उपर story है कि जो लोग basically church में होते थे ना वो गले में कुछ टाय जैसा उस टाय नहीं होती थी कुछ ऐसा पहनते थे तो वो लोगों का clearly पता लगता था कि यह church से जुड़े होए हैं और जूटनी बोलेंगे यह सच बोलते हैं लोग ऐसा होता था तो वो religion से related था उसके बाद उसमें एक important क्या था जब भी हम टाय को बांते हैं हम not बांते तो ऐसे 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 करके होता है तो जो यह है basically आपको पता है यह Jesus Christ का sign है तो लोगों को ऐसा रखता कि गले में उनने Jesus Christ को पहना हुआ है तो जब लोगों ने business करना शुरू किया खासकर sales के अंदर किसी को कुछ product बताना शुरू किया को यह पूरी cover हो जाती है तो सारे बिटन cover हो जाते है basically बट टाय को आपकी belt के नीचे नहीं आना चाहिए important होता है टाय हमेशा belt के ऊपर होनी चाहिए तो आप टाय जब पहनते हो तो टाय के साथ आपका pocket square matching हो यह आपको important समझना ज़रूरी है या फिर contrast में हो दूसरी चीज़ जब आप टाय पहनते हो तो again अंदर ही अंदर वो एक psychological impression होता है कि यह आदमी सच बोलता है यह आदमी professional है तो professionalism का sign होता है टाय पहनना टाय पहनना salesman का sign नहीं होता रतन टाटा जी भी टाय पहनते वारन बफे भी टाय पहनते है तो depend क्या करता है कि आपको पता होना चाहिए और अच्छे कपड़े पहनो अच्छे देखो और आगे अभी बहुत कुछ सीखना बागी है so अब जहां तक मुझे personal development की उपर बात करनी थी जहां तक मुझे आपके addressing sense की उपर बात करनी थी आपके attractiveness को build करने की उपर बात करनी थी मैंने काफी बात कर ली है बट यह series है financial transformation की उपर so आने वाले topics की उपर काफी जदा importance देने वाले हैं और हम बात करने वाले हैं कैसे राहूल financially आगे बढ़ने वाला है so अभी तक की series आपको कैसी लग रही है in fact कुछ मैंने topics अपनी तरफ से जो add करे हैं मुझे लगता important है आपको यह कितने important लगे और आपको इस video specifically इस video में सबसे अच्छा क्या लगा प्लीज comment करके बताएगा अगर आपके कुछ सवाल आप comments में पूछ सकते हैं and इस video को बिना बोले share कर सकते हैं क्योंकि हमने इस series के अंदर जो यह information देनी की कोशिश करिए बहुत सरे लोगों के काम आ सकती है in fact सिफ एक ही video काफी नहीं है personality development के उपर मुझे पता है कि आप लोगों को काफी detail में सीखने की ज़रू होता है इस series में तो हम से वितना ही cover करेंगे बढ़ अगर आपको detail में सीखना है तो हमने एक advanced personality development के नाम से already course बनाया हुआ है उसके अंदर दो महिनी के आपको training मिलती है तो screen पर जो number आ रहा है इस number पर call करके आप इस course के बारे में पता कर सकते हैं तो आपको लगातार अगर आपको लगता है कि personality development के ऊपर ध्यान देना है तो अलग लग domains के ऊपर हमने काम किया हुआ है आप इस number पर call करके इस course के बारे में जानकारी ले सकते हैं तो हम बात कर रहे है राहूल की जब हमने story शुरू करी दी तो राहूल को जो basic चीज़े पता हुनी जरूरी है यहां तक कि जब वो अच्छे लोगों से मिलेगा अच्छी संगत में जाएगा एफिलेंड लोगों के बीच में जाएगा तो उसको क्या क्या अपने अंदर improve कर से आने वाली वीडियो आप मिसना करें और शेर दिस वीडियो गो सर्फ में जहन्त